हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज बात करेंगे market जो बहुत अच्छा चल रहा है, दूसरा shiba inu, baby doge और आपके जो एक्सचेंजों के जो क्वेश्चन हैं उसके बारे में। तो चलिए वन बाय वन सबको कवर करते हैं। पहले market देखिए, bitcoin आपका अच्छा चल रहा है, पच्चीस हज़ार के लेवल को टच किया लेकिन वहाँ रुक नहीं पाया, थोड़ा होल्ड करेगा तो मैं भी ऊपर को फिर चलने लगे, लेकिन अभी चौबीस हज़ार पाँच सौ छः सौ उसकी रेंज में चल रहा है। तो ठीक है, देखिए टच तो किया, धीरे धीरे ऊपर को चलेगा, कहीं ना कहीं जो है मामला फिर आगे अट्ठाईस हज़ार और तीस हज़ार तक भी जा सकता है, लेकिन पच्चीस हज़ार को थोड़ा सा होल्ड करे तब। तो आज पच्चीस हज़ार को टच किया है, लेकिन कोई बात नहीं, होल्ड भी करेगा। आगे आते हैं shiba inu. देखिए shiba inu में बड़ा ही ज़बरदस्त काम हुआ। आज ये मान लीजिए फोर टाइम जीरो और फिफ्टीन की सीरीज में आया और एक बार को तो सिक्सटीन की सीरीज को टच करने वाला था, लेकिन वो अलग बात है कि नहीं हो पाया। तो आज 15 की सीरीज में चल रहा है, जो लगभग 11 और 12 की सीरीज में चल रहा था, यानी कि फोर टाइम जीरो और 11 की सीरीज या 12 की सीरीज चला करती थी। आज जो है 15 की सीरीज में आ गया है और लगभग आप ये मान लीजिए 25% का उछाल आया था, जो धीरे घट के फिर बाईस परसेंट तक रह गया है, लेकिन उछाल एक स्पाइक बहुत अच्छा आया। और आज जो जितने कॉइन है अपने अल्ट कॉइन, कोई दो परसेंट, कोई चार परसेंट, कोई पॉइंट फाइव परसेंट, कोई एक परसेंट, यानी इस तरीके से बढ़ रहे हैं। लेकिन shiba inu में एक जो है बहुत अच्छा, यानी कि पच्चीस परसेंट तक का एक अच्छा स्पाइक आया, जिसे कहेंगे कि हाँ वाकई में आज लगा कि अगर market ऐसे ही चले तो मैं भी बहुतों की इच्छाएं पूरी हो जाएं। और हम तो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी, क्योंकि वो कहते हैं ये बियर market को झेलते झेलते बहुत टाइम हो गया है और कहीं ना कहीं फिर वो कहते हैं अब ऊबने भी लगा है इंसान, तो बेहतर है कि ये थोड़ा सा market अब अच्छा हो, थोड़ा प्रॉफिट आना शुरू हो, तो कुछ वो कहते हैं सबके दिलों में भी हरियाली आए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये है अपना baby doge coin. देखिए baby doge में अभी जो स्वैप की घोषणा हुई उससे पहले देखिए जब तक इसका अनाउंसमेंट नहीं हुआ था तब तक प्राइस में एक अच्छा खासा सर्ज था, तीस से चालीस परसेंट तक का इसमें सर्ज आया। लेकिन जैसे ही इन्होंने उसको अनाउंसमेंट किया कि साहब baby doge स्वैप जो है लॉन्च हो रहा है, वहीं से प्राइस नीचे आना शुरू हो गया था। लेकिन ये कल जो है स्वैप आपका baby doge का लाइव हो जाएगा, तो मैं भी देखिए हो सकता है थोड़ा बहुत प्राइस में सर्ज आए, क्योंकि उस दिन केवल लॉन्च करने की घोषणा हुई थी, लेकिन ये लाइव तो जो है कल होगा। तो अब देखते हैं कितना क्या फर्क पड़ता है baby doge के प्राइस में। अब आगे है कि साहब जो प्राइस डिफरेंस है, यानी जो अपने इंटरनेशनल एक्सचेंज है वहां पर प्राइस देखिए टोकन्स का कुछ और शो हो रहा है, इसमें बहुत कमेंट है, और अपने जो इंडियन एक्सचेंज हैं उनमें प्राइस बिल्कुल अलग शो हो रहा है। तो देखिए ये कहीं ना कहीं या तो ये एक्सचेंज अपने आप को अपडेट नहीं कर पा रहे इंडियन एक्सचेंज के और इंटरनेशनल एक्सचेंज के हिसाब से, भाई इनको जो है जो करंट प्राइस है वो अपडेट करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं कि जो इंडियन एक्सचेंज हैं वो या तो लापरवाही कर रहे हैं या जानबूझ के ऐसा कर रहे हैं। देखिए कुछ तो हो सकता है, ऐसी बात नहीं हो सकता।
कोई एक एक्सचेंज का हो तो समझ में आता है, लगभग सभी एक्सचेंजों में ये एक तरह से ड्रामेबाजी चल रही है। देखिए wazirx का तो समझ में आता है कि wazirx में देखिए जो ये ईडी ने जो किया है उसकी वजह से बहुत कुछ अभी wazirx में उलटफेर हो गया है। ये चीज़ है कि इनको कस्टमर का भी ध्यान रखना पड़ेगा। भाई कस्टमर का पैसा तो आपके पास है ना, तो आप उसको वो चीज़ें प्रोवाइड कराइए जो इंटरनेशनल एक्सचेंजों में चल रही हैं। कम से कम प्राइस को तो आप सेम रखिए। भाई थोड़ा बहुत डॉलर का और आईएनआर में जो फ़र्क आता है वो तो चलो समझ में आता है, लेकिन आप पंद्रह परसेंट सोलह परसेंट तक का डिफरेंस आ रहा है तो ये कैसे हो सकता है? तो ये कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि एक्सचेंज जो है कहीं ना कहीं ये मक्कारी कर रहे हैं। तो खैर जो भी है देखिए इसमें तो ज़्यादा हम लोग कुछ कर नहीं सकते, सिर्फ वही है कि ट्विटर पे जाके या इनके ईमेल आईडी पे हम कंप्लेंट कर सकते हैं, भाई ऐसा क्यों है, वो रिप्लाई देते हैं नहीं देते हैं, ये तो देखिए एक्सचेंज की मर्जी है। तो इसलिए वो कहते हैं ना कई बार अब ये ज़रूरी हो गया है कि एक्सचेंजों के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बहुत ज़रूरी हो गए हैं। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं अब तो ये लगने लगा है कि शायद एक्सचेंज ही ज़्यादा गुनहगार हैं हमारे, बजाय सरकार के कि एक्सचेंज ज़्यादा गुनहगार लग रहे हैं कि ये अंदर खाने बहुत कुछ जो है गड़बड़ कर रहे हैं, और उसी वजह से ये जितनी पाबंदियां ला दी जा रही हैं शायद उसकी वजह वही है। आप 10 परसेंट, पंद्रह परसेंट, सोलह परसेंट का जो डिफरेंस है वो तो आप ये मान लीजिए इंडियन एक्सचेंज कहीं ना कहीं कोई ना कोई मक्कारी कर रहा है, इसकी वजह से है। तो देखिए जो जो ट्विटर पे हैं वो लोग उनको टैग करके और एक्सचेंजों पे आप ट्वीट कर सकते हैं। देखिए ये कम्युनिटी को ही करना पड़ेगा, हमें और आपको ही करना पड़ेगा, क्योंकि किसी एक के करने से शायद ना ज़्यादा समझ में आए। तो जब उनके पास उनके खिलाफ जब ज़्यादा ट्वीट जाएंगे तो मैं भी उनको ये चीज़ें जल्दी करनी पड़ेंगी। अगली न्यूज़ है hotbit से कि साहब hotbit कब चालू होगा। देखिए इसकी अभी तक ऐसी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है कि hotbit कब चालू होगा। अभी तो देखिए उनका सब कुछ सस्पेंड है और वो ये कह भी रहे हैं कि हमारे मैनेजर लगे हुए हैं, जल्द से जल्द इसको जो है रिज्यूम किया जाए, जल्द से जल्द इसको खोला जाए। लेकिन ये कहो कि प्रॉपर उन्होंने कोई अभी अनाउंसमेंट ऐसा किया हो कि फ़लानी तारीख से फ़लाने टाइम से आपका सब कुछ खोल दिया जाएगा, आप इजीली जो कुछ करना चाहे कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल ऐसी कोई भी न्यूज़ hotbit की तरफ से नहीं दी गई है। तो आप hotbit को भी अभी फ़िलहाल ऐसे ही मान के चलें कि अभी कोई न्यूज़ इस तरह की नहीं है। अगली न्यूज़ है आपकी हार्डवेयर वॉलेट से। मैंने अभी देखी अपने दोनों चैनलों पे जो है आपको हार्डवेयर से रिलेटेड जो है काफ़ी कुछ उसमें वीडियो में बताया। तो उसमें अब जो कमेंट्स आ रहे हैं वो ये कह रहे हैं सर हम इनको खरीदें कहाँ से। तो देखिए मैंने उसमें जो जो नाम बताए थे या आप जहाँ से भी जो भी आप लेना चाहें, मैंने ये जरूरी नहीं कि जो मैंने आपको सजेस्ट किया आप वही लें, जो आपको ठीक लगता है हार्डवेयर वॉलेट आप वो ले सकते हैं, लेकिन उसकी साइट से लीजिए। वैसे देखिए ये अमेजन वगैरह पर भी अवेलेबल है, लेकिन अमेजन वाला थोड़ा सा ये हो जाता है कि भाई वो देखिए वो एक थर्ड पार्टी से आ रहा है, भाई अमेजन के पास आएगा, अमेजन से आपके पास आएगा, उसमें बीच में डिलीवरी बॉय भी होंगे। तो वो लोग देखिए कहीं ना कहीं ये चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ही ज़्यादा अहमियत वाली हैं, तो इनमें हम थर्ड पार्टी को बीच में ना लाएं तो ज़्यादा बेहतर है।
अब जब डायरेक्ट कंपनी से आएगा या जो भी प्रोवाइड करता है उससे आएगा, तो देखिए वहाँ कहीं ना कहीं एक थर्ड पार्टी बीच में ज़्यादा नहीं रहेगी। तो बेहतर है कि आप जो भी हार्डवेयर वॉलेट लेना चाहते हैं आप उसकी वेबसाइट पर जाइए, वहाँ उन्होंने पूरा उसका प्रोसेस दिया हुआ है कि आपको कैसे ख़रीदना है और आपके पास कैसे डिलीवर होगा। तो आप बजाय इसके कि आप पचास जगह से इसको देखें, कुछ मत कीजिए, आप सिर्फ ये डिसाइड कीजिए कि मुझे ये वाला हार्डवेयर वॉलेट लेना है, बस उसकी साइट पे जाइए, आप गूगल पे सर्च करेंगे उसकी साइट ऑलरेडी अपने आप निकल के आ जाएगी। जो भी वॉलेट आप सेलेक्ट करेंगे तो आप उसको सेलेक्ट कीजिए, उसकी साइट पे जाइए, वहाँ बाय का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप वहाँ से बाय कीजिए। पेमेंट का ऑप्शन उन्होंने दे रखा होगा, आप जैसे भी पेमेंट करवाते हैं और उसके बाद ईजिली आपके पास वो चीज़ पहुँच जाएगी। तो ये थी कुछ आज की अपडेट, और वो भी आपके कमेंट के आधार पर। इसमें ये आपके कमेंट ही थे, उनका मैंने एक साथ सबको जवाब दे दिया है। किसी नए अपडेट के साथ नमस्कार।